वेलकम टू सरोध मिश्राज यूटिप चैनल में यूटिप चैनल पर आप से भी का बहुत-बहुत स्वागत है बहुत ही अच्छी वेकेंसी आई हुई है भारत सरकार सिक्षा मंत्राले की तरफ से सिक्षक भरती की नोटिफिकेशन है डीटेइल एडवर्टीजमेंट जारी कर दी गई है एक लाग चालीस हजार रुपे प्रती महा स्टार्टिंग सैलरी होने वाली वन लाग फॉति थाउसंड रुपीस पर मन्त स्टार्टिंग सैलरी होने वाली है विदेश्च में काम करने का मौका मिल रहा है आपको 21 to 55 years तक के candidate apply कर सकते हैं, age limit भी अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छी है age limit यह आपर, 55 साल तक के candidate अगर interested रहेंगे, eligible रहेंगे तो apply कर सकते हैं, वो भी free of cost Ministry of Education and Skills Development Department की तरफ से यह recruitment advertisement डीटेल जारी की गई है तो चलिए बाकी देख लेते हैं कि क्या-क्या subject है, जिन में vacancies है, vacancy number of vacancies कितनी है, qualification क्या चाहिए और कहां से apply कर सकते है, online application है, all over India से candidate apply करेंगे फिर इसकी जो selection की process रहेगी, तो वो क्या रहने वाली है, तो चलिए देख लेते हैं आकी सभी details आगे वीडियो में यह advertisement टोटल 6 pages की है, 6 pages की advertisement है, Ministry of Education and Skills Development EDCIL India Limited की तरफ से विग्या पंजारी किया गया है, मिनी रतना category 1, CPSC, under Ministry of Education, शिक्षा मंत्राले के अंतरगत आता है, यहां से विग्या पंजारी किया गया, आप देख लेते हैं, बाकी के जितने भी इसके details है, basically जो subjects है, अगर समझ में आ जाए, तो यह रहेखें, यह पूर अरेडी शुरू हो चुकी है, लास्ट देट है, 15 फेवरवरी 2020, 15 फेवरी 2024 की लास्ट देट रहेगी, ओनलाइन अप्लिकेशन की 55 years तक के candidate, maximum age 55 years तक के candidate, अगर 16 January 2024 को आप बेस लेके calculate करते हैं, तो 55 फेवर्श या उससे कम उम्र के candidate apply कर सकेंगे Remuneration इसके जस्ट नीचे है, Remuneration आपको लग रहा होगा कि इतनी salary नहीं दे रहे होंगे, पर इतनी ही salary दे रहे हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, Consolidated Gross Remuneration of Rupees 1,040,000 per month from the date of joining, इस date से आप join करेंगे, उस date से आपको 1,40,000 रुपे per month मिलेंगे, यह पर लिख भी दिया हैं, वर्ट में 1,040,000 only per month from the date of joining और अब देख लेते हैं, subject की detail, इसकी जो job location होगी, वो भी समझेंगे, selection criteria भी समझेंगे, तो अगर आप ऐसी opportunity चाहते हैं, अच्छा, इसमें मैं बता हूँ, आपको जो job location रहेगी, वो abroad में रहेगी, और अबराट में कौन से location पे रहेगी, तो वो चीज़े समझ लेते हैं, advertisement number 8, भूटान, secondment of stem teachers 2024, number 1, recruitment of stem teachers for the royal government of भूटान, तो actually government of भूटान, भूटान सरकार की तरफ से, on the behalf of भूटान government, अपने भरत सरकार नहीं यह विग्यापन जो है, जारी किया है, भूटान सरकार के बिहा मतलब यह job location भूटान में ही होने वाली है, EDC Limited on behalf of the Ministry of Education and Skills Department, Royal Government of भूटान, invites online application from Indian PGT teachers for recruitment to the following teaching post, अगर आप ऐसी और भी job opportunity चाहते हैं, मेरे YouTube channel पर जहां पर अबराट में काम करने का आपको मौका मिल रहा है, salary बहुत अच्छी है, देड़लाक के राउंड है पर मन्त, और विदेश में काम करना है आपको यहां पर नहीं, भूटान तो क्या है, कि peaceful है, ऐसा कुछ नहीं, प्रॉब्लम भी नहीं, आप जाके काम भी कर सकते हैं, और past भी है, ऐसा भी नहीं कि बहुत जूर है, mathematics के लिए और इसमें नम्मोर वेकेंसी देखेंगे सीदे, computer science के लिए 28 वेकेंसी, physics के लिए 18 वेकेंसी, chemistry के लिए 19 वेकेंसी और mathematics के लिए 35 वेकेंसी, तो कुल मिलाके 100 वेकेंसी हैं, जिसमें math, physics, chemistry, और computer science है, eligibility criteria, master degree होना चाहिए, 60% या above marks के साथ में, beard होना चाहिए आपका, और computer science के लिए बीएड की जरुवत नहीं है, बीएड नहीं बीएड सिर्फ मास्टर डिग्री है, 60% या above marks के साथ में, computer science में या ICT में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, M.E.M. Tech, computer science, M.Sc. computer science वाले या ICT वाले, English में आपको पढ़ाना आना चाहिए, और पात साल का experience 11th and 12th standard को तब आप एप्लाई कर सकते हैं, थोड़ा बहुत टेकनोलोजी, laptop यूज करना वगर यह सब तो सभी को आता ही है, तो रिमुनेरेशन की बात हमने कर ली अब बात करेंगे कि यह जो जॉब लोकेशन की बात कर ली कि भूटान में आपको कहीं पर भी अब इसमें देखते हैं बेनिफिट्स एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, वो भी देखेंगे, टेनियूर क्या रहेगा, टेनियूर और पोस्टिंग शेल बी मिनिमूम और टू यूर्स, देखेंगे, एक बार जब आप किसी भी अबराट कंट्री, कहीं पर भी आप परेंट कंट्री में काम कर लेते हैं, ब मैं और भी ज्यादा एक्स्पांड ग्रोथ कर सकता हूं, मैं और भी ज्यादा एक्स्प्लोर कर सकता है नहीं नहीं जगहों को, या कर सकती हूं, तो टू यूर्स के लिए ही है फिलहाल, लेकिन अच्छी अपॉर्शनिटी है, टेनियूर पोस्टिंग शेल बी फॉर इसके बाद आगे भी हो सकता है, लीव, मेडिकल बेनिफिट, ट्रैवल पैसेज और अधर तर्म्स अफ एम्प्लाइमेंट विल बी ऐस पर दो कॉन्ट्रेक्ट विद रॉयल गोर्मेंट और बूटां तो आपको सैलरी तो मिलेगी, अपार्ट प्रॉम देट आपको छुट रडियाएगा, जाएगा प्लाइट के सिलर एकुटिण वेब साइट, विकीपीडिया तो आपको इनफरमेशन ये मिल जाएगी एट्सिल के बारे मैंए," आपको एकुटीमेल आईएटाइट होना चाहिए," बाकी नाम आपको का देट ऑपर्ट परट परेंट सकानन अपलो पोडियो, रिसेंट, पासपोर्ट, साइज, फोटोग्राफ, एंसिगनेचर वगर आपका लगेगा, यह सारी चीज़ें करके जेनरल इंस्ट्रक्शन पढ़ना होगा अपको देट में पोस्टेड एनी वेरिंग बुटान, बुटान में कहीं पे भी आपको मिलेगा लेकिन इ तो यहां पे पेज नंबर 5 पे आपको मिल रहा है, 22 पॉइंट नंबर 22 पे शॉट लिस्टेड कैंडिडेट, पहले तो आप अपलाई करेंगे या ओनलाइन, अपलाई करने के बाद कैंडिडेट की शॉट लिस्टिंग होगी, उनको इनफर्म किया जाएगा वेन्यू कब चाहित कर सब्सक्राइब नश्या नहीं के लिए तो आपको इंट ओनी लोंसी सर्फ पालाई करेंगे या यूजू करेंगे अप प्रिकेशन के समें जो इमेल आईडी, उस इमेल आईडी पे आपको इनफर्मेशन दी जाएगी, कि आप में शॉट लिस्ट भी नहीं होगा जाना होगा दिली में करेंगे न्यू डेली में करेंगे और उरिजिनल उस समय आपके पास ओरिजिनल दोकिमेंट्स होने चाहिए अधर टाइम उप इंटर्व्यू जैसे आप पांच साल एक्सपीरियंस दिखा रहें या फिर आप दिखा रहें कि आपके पास बीएड है या जो भी तो वह आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए नहीं तो फिर आपको जो है रिजेक्ट कर देंगे महां पर कैंसल कर देंगे रिजल्ट रिक्वेस्ट पर चेंज ऑफ इंटर्व्यू डेट और वेन्यू विल नॉट बी एंटर्टेंड अगर एक बार आपका आपकी होम पेज की और उससे यहां पर देखेंगे ऊपर आप देखेंगे एटसल के बारे में क्या लिखा है वो अगर आप पढ़ना चाहते है तो यहां पर पढ़ सकते है वेबसाइट पर एटसल इंडिया लिमिटेट अमीनी रतना काटेगरी वन सीपीसी और गॉर्मेंट ऑफ अअब आगनाजराशन है तो यहां पर करिएर मुझे दिखाया ओपर आपको शायद मूबाइल में खरी और दिखाए दे तो करिया पहां करेंगे उसक्र पेज सी अपर नो है करियह में अगे उसमेर काई आप आप पर करेंगे अश एक पर लिख़ने हैं तो यह प्लीद़ म और, Recruitment for Eds, फिर से Recruitment पे क्लिक करेंगे एक बार, और यहां पर आपको दिखाए देगा, Recruitment of STEM Teachers for the Royal Government of Bhutan, यह वाला आपको क्लिक कर लेना है, तो 3-4 Steps के बाद आपको यह पेज मिलेगा, और इसमें application की link भी आपको मिल जाएगी, जब आप PDF advertisement वाले open करेंगे ना, तो how to apply आपको मिलेगा, पेज नमबर 3 पर 0.5 पे लिखावा, how to apply, वहाँ पर आपको एक link मिलेगा, number 1 में, http.8sillteacherrecruitment.com, इस पे एक बार क्लिक करना है, क्लिक here to apply, returning user login here, registration form, तो यहाँ पर ही आपको detailed advertisement फिर से मिलेगी, आपको कुछ question पूछना आया, तो for frequently asked questions, कुछ FAQ के answer किये होंगे, कुछ आपको doubt हो, इस पे भी पढ़ सकते हैं, फिर भी problem आजाए, कहीं पर technical problem आजाए, तो यह help desk number है, जो की Monday to Friday, 10 बजे से 5 बे तक आप call करके देख सकते हैं, इस पे response नहीं आए, कहीं technical problem आए, form भरने में, तो यह वाला link दिया हुआ, email ID दिया हुआ, इस पे आप अपना query रख सकते हैं, तो home page की link में आपको video के description box में provide कर देती हूं, best wishes.